नमस्कार, कैसे हैं सब? आशा करता हूँ मस्त होंगे। दोस्तों, टमाटर एक ऐसी फसल है जो खाए तो पछताए और जो ना खाए तो पछताए। जिन किसानों ने टमाटर नहीं लगाया वो भी अभी पछता रहे हैं, और जिन किसानों ने अगेती टमाटर को लगाया था तो उनकी फसल के रेट तो मिल रहे हैं, मगर उनकी जो फसल है वो सुरक्षित नहीं है। इस साल क्या हो रहा है कि कभी भी बारिश हो जा रही है। अभी तक मानसून जो है जा चुका होता, सत्रह सितंबर का समय होता है मानसून जाने का, लेकिन आज पंद्रह अक्टूबर है, आज भी मानसून की विदाई भारत से नहीं हो पाई है। हम अलग अलग जगहों की अगर बात करें तो सभी जगहों पर छुटपुट बारिश चल ही रही है। चाहे हम बेंगलोर की बात करें, महाराष्ट्र की बात करें, एम पी की बात करें, छत्तीसगढ़ की बात करें, दिल्ली की बात करें, सभी जगहों पर बारिश अभी के समय पर हो रही है और यह जो बारिश है टमाटर के लिए जहर का काम करती है। इस बारिश पर जो सबसे ज़्यादा नुकसान होता है वह टमाटर को होता है। टमाटर पर early blight, late blight, bacterial blight, ये सारी समस्याएं हमें देखने में आती हैं। और अभी पिछले दो दिनों से हम देख रहे हैं कि टमाटर के जो भाव है थोड़े से नीचे आ चुके हैं। लगभग दो सौ रुपये, तीन सौ रुपये, कहीं कहीं पाँच सौ रुपये कैरेट के भी नीचे भाव आ चुके हैं। आज इस वीडियो पर हम समझने की कोशिश करेंगे कि जो अभी के समय पर भाव नीचे आए हैं उनका क्या कारण है और आने वाले समय पर टमाटर के भाव क्या हो सकते हैं, ऊपर जा सकते हैं या फिर नीचे जा सकते हैं, ये भी हम कुछ पॉइंटों के आधार पर समझने की कोशिश करेंगे। उससे पहले हम ये समझेंगे कि अभी के समय पर, आज के समय पर टमाटर के भाव क्या रहे अलग अलग मंडियों पर, जैसे कि दिल्ली मंडी है, नासिक मंडी है, कोलार मंडी है, पीपलगांव मंडी है, हमारा मदनपल्ली है, इन जगहों पर टमाटर के क्या भाव रहे हम ये भी समझने की कोशिश करेंगे कि ओवरऑल इंडिया पर जो टमाटर की फसल है, जो विशेष राज्य हैं, जो विशेष जगह हैं, वहाँ पर टमाटर की फसल की क्या स्थिति है बारिश के बाद, हम ये भी समझेंगे। आने वाले समय पर कहाँ का माल निकल सकता है, हम ये भी इस वीडियो पर समझने की कोशिश करेंगे। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। मैं हूँ राकेश साहू, आप देख रहे हैं Agro Jeevan बातें किसान की। जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पहली बार चैनल को सब्सक्राइब करें। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि अभी के समय पर टमाटर के भाव अलग अलग मंडियों पर क्या चल रहे हैं। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि आपकी मंडी पर आज के समय पर टमाटर के भाव क्या है। आप जिस मंडी से भी आते हो हमें कमेंट बॉक्स पर ज़रूर लिखें। चलिए शुरुआत करते हैं हम कोलार मंडी से। कोलार मंडी पर यदि हम देखें तो टमाटर के जो भाव आज पंद्रह अक्टूबर को जो रहे वो चौदह किलो का जो बॉक्स होता है उनका, उसके जो भाव है लगभग साढ़े सात सौ रुपये से लेकर आठ सौ रुपये तक टॉप क्वालिटी के टमाटर के रहे। इसके बाद यदि हम मीडियम टमाटर की बात करें तो उसके जो भाव हैं वो लगभग पाँच सौ रुपये से लेकर छः सौ रुपये तक रहे। जैसे टमाटर की क्वालिटी वैसे ही उसके दाम। अब हम बात करते हैं मदनपल्ली मंडी की। तो मदनपल्ली मंडी पर जो टमाटर के भाव रहे वो पच्चीस के जी वहाँ पर कैरेट चलती हैं, तो उसके जो भाव है लगभग बारह सौ रुपये, तेरह सौ रुपये, अधिकतम चौदह सौ रुपये रहे। जो अच्छा क्वालिटी का टमाटर है उसके भाव लगभग चौदह सौ रुपये तक रहे। बाकी लोअर जो मीडियम टमाटर है उसके जो दाम है लगभग हज़ार रुपये, ग्यारह सौ रुपये आप समझ के चल सकते हैं। तो ओवरऑल अगर हम देखें तो लगभग दो सौ रुपये, तीन सौ रुपये तक की गिरावट है टमाटर पर।
आगे हम समझेंगे कि हालत ये क्यों हुई, ठीक है, और आने वाले समय पर क्या हो सकता है। इसके बाद दूसरे एरिया की बात करें हम तो शिवपुरी, शिवपुरी पर टमाटर जो किसान वहीं पर बेच रहे हैं, जो खेत से बेच रहे हैं, उसके जो रेट है वो अच्छे हैं। लगभग तेरह सौ रुपये से लेकर चौदह सौ रुपये कैरेट टमाटर वहीं जगह पर बिक रहा है। लेकिन इसके बाद भी समझ नहीं आ रहा है कि वही टमाटर जाकर दिल्ली पर उसके भाव क्यों कम है। हम समझेंगे इस वीडियो पर। तो शिवपुरी की अगर बात करें तो वहाँ का जो टमाटर है वो लगभग तीस परसेंट चालीस परसेंट चालू हो चुका है और आने वाले समय पर लगभग पंद्रह दिनों के बाद पूरा टमाटर वहाँ का चालू हो जाएगा। अब हम बात करते हैं एम पी की, तो एम पी पर अगर हम देखें तो टमाटर के जो भाव हैं वो लगभग ग्यारह सौ रुपये बारह सौ रुपये अच्छे दाम हैं। इसके बाद हम मीडियम क्वालिटी के टमाटर की बात करें तो मीडियम क्वालिटी का टमाटर जो है वो लगभग सात सौ रुपये आठ सौ रुपये नौ सौ रुपये तक बिक रहा है। इसके बाद जो छोटा टमाटर है, जो राटन टमाटर है, उसकी बात अलग है। इसके बाद हम बात करते हैं दिल्ली मंडी की, तो दिल्ली मंडी पर टमाटर के भाव आज के समय पर हम देखें तो अधिकतम चौदह सौ रुपये रहे। जो सिलाई का टमाटर है, हिमाचल प्रदेश का टमाटर है, उसके दाम सबसे अच्छे रहे। इसके बाद नंबर लगता है बेंगलोर के टमाटर का, तो बेंगलोर के टमाटर के दाम भी लगभग तेरह सौ रुपये चौदह सौ रुपये अच्छी क्वालिटी के टमाटर। और वहीं अगर हम बात करते हैं जो हिमाचल प्रदेश का, तो उसके भी वही रेट रहे। इसके बाद सोलापुर, आपका संभाजी नगर, आपका नारायण गाँव, नासिक का महाराष्ट्र का जो एरिया होता है, वहाँ का जो टमाटर है, हाईवे टमाटर की जो दाम है वो लगभग ग्यारह सौ रुपये से लेकर बारह सौ रुपये तक। और जो देसी साहो टमाटर के जो दाम है वो लगभग बारह सौ रुपये से लेकर चौदह सौ रुपये तक प्रति कैरेट के, यानी कि पच्चीस किलो के दाम वहाँ पर रहे। दिल्ली मंडी पर यदि हम देखें तो लगभग तीन सौ रुपये की गिरावट है पिछले दो दिनों में। कल दो सौ रुपये गिरावट थी, आज सौ रुपये और टूट गए। अब क्या स्थिति बनी है दशहरे के बाद, हम ये इस वीडियो पर समझने की कोशिश करेंगे। उससे पहले हम ये समझते हैं कि अभी के समय पर जो टमाटर की फसल है वो कैसी है ओवरऑल इंडिया पर। तो उस पर यदि हम देखें तो जो शिवपुरी का एरिया है वहाँ पर बीस से लेकर तीस परसेंट चालीस परसेंट तक टमाटर थोड़ा बहुत चालू हुआ है। वो जो टमाटर है आने वाले समय पर लगभग पंद्रह दिनों के बाद रोलिंग उसकी आ जाएगी। ओवरऑल टमाटर वहाँ का चालू हो जाएगा लगभग नवंबर के महीने में। तो उस समय पर और जानकारियाँ क्लियर होगी कि यार टमाटर के जो भाव आने वाले समय पर क्या हो सकते हैं। जो एम पी का टमाटर है अन्य एरिया का, तो वो भी टमाटर आपका लगभग पंद्रह दिनों के बाद पूरा चालू हो जाएगा। और छत्तीसगढ़ की वही स्थिति है कि लगभग पाँच नवंबर के लगभग में वहाँ का टमाटर भी ओवरऑल हंड्रेड परसेंट टमाटर चालू हो जाएगा। कुछ जो पीछे ज़्यादा लगे उनकी बात हम नहीं कर रहे हैं। नासिक का जो टमाटर है, महाराष्ट्र का जो टमाटर है, वो जो अगेती लगा था वह काफ़ी उसकी डल कंडीशन है, उसकी जो स्थिति काफ़ी ख़राब है। बस लगभग मुश्किल से चलेगा तो पंद्रह दिन से लेकर एक महीने तक। बेंगलोर पर भी काफ़ी बारिश हुई है, तो जो अगेती टमाटर है वह भी समाप्ति की ओर है, वो भी लगभग चलेगा ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह दिन से लेकर एक महीने तक। हाँ, जो नई फसल लगी हुई है उसकी बात अलग है। इसके बाद गुजरात के टमाटर की हम बात करें तो गुजरात का टमाटर जो है अभी लगने को है, तो उसकी कोई बात अभी कर नहीं सकते हम। हिमाचल का जो टमाटर है, हिमाचल का टमाटर भी लगभग पंद्रह दिन से लेकर एक महीने तक चलेगा। इसके बाद थोड़ी सी कंडीशन वहाँ की भी डाउन होगी। तो ओवरऑल टमाटर जो बढ़ने का है वो है एम पी का, छत्तीसगढ़ का और थोड़ा बहुत महाराष्ट्र का।
इसके अलावा ऐसे कोई राज्य नहीं है जहां पर टमाटर की बढ़वार आने वाली हो। तो टमाटर के जो भाव हैं इतने ज़्यादा भी नहीं गिरेंगे, लेकिन थोड़ी सी जो मीडियम स्थिति है वो तो बनेगी। अब क्या हुआ है कि दशहरे के बाद अचानक से टमाटर के जो भाव है वो नीचे आए हैं, लेकिन पीछे जो मंडियों के भाव हैं वह अभी भी स्थिर हैं, उतने ज़्यादा कम नहीं हुए हैं। अन्य मंडियों की बात करें, जैसे बेंगलोर की मंडियां हैं, एम पी की शिवपुरी की मंडियां हैं, वहाँ पर भाव इतने कम नहीं हुए हैं। बेंगलोर की सभी मंडियों पर भाव उतने कम नहीं हुए हैं, लेकिन दिल्ली मंडी पर पहुंचने के बाद वहाँ पर भाव थोड़े से कम है। अब ये क्या स्थिति है लगभग तीन से चार दिनों के बाद पता चलेगा। वो इसलिए पता चलेगा दोस्तों कि अभी क्या हुआ कि पिछले जो त्योहारी सीज़न था, दशहरे का जो सीज़न था, नवरात्रि का सीज़न था, वहाँ पर लेबर हमारे बंद हो जाते हैं। तो फार्मों में काम क्या है, काम होता है, लेबर मिल नहीं पाते, तो जो टमाटर की हार्वेस्टिंग है वो थोड़ी सी रुक जाती है और जैसे ही फिर लेबर बढ़ते हैं तो अचानक से हार्वेस्टिंग उसकी बढ़ जाती है। तो एक ये भी कारण हो सकता है। इसलिए मैं आपको बता दूं कि आने वाले दो से चार दिनों के बाद थोड़ी सी स्थिति हमें समझ में आएगी कि आने वाले समय पर टमाटर के भाव क्या हो सकते हैं। अब हम ये समझते हैं कि आने वाले समय पर टमाटर के भाव क्या हो सकते हैं अलग अलग मंडियों पर। हम बात करते हैं सबसे पहले बेंगलोर मंडी की। तो बेंगलोर मंडी पर टमाटर के जो भाव थोड़े से डाउन हो सकते हैं अभी दो से तीन दिनों में। इसके बाद उसमें थोड़ी सी बढ़त आएगी। इसके बाद हम दिल्ली मंडी की बात करें तो दिल्ली मंडी पर टमाटर के जो भाव है लगभग हज़ार रुपये से लेकर बारह सौ रुपये, तेरह सौ रुपये तक रहेंगे अच्छे माल की। जो हाईवे टमाटर है वह नौ सौ रुपये से लेकर बारह सौ रुपये तक रहेगा आने वाले सप्ताह में। हिमाचल का जो टमाटर है वह भी बारह सौ रुपये, ग्यारह सौ रुपये ऐसी कंडीशन उनकी बनी रहेगी अभी आने वाले सप्ताह पर। हम आने वाले पाँच से छः दिनों के बाद फिर से एक नया वीडियो लाएंगे आपके लिए कि आने वाले समय पर टमाटर के भाव क्या हो सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार, जय हिंद, जय किसान, जय जवान।